हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का StudyIQ IAS Hindi में। मेरा नाम है Atul Jain. भारत में जनगणना काफी समय से नहीं हुई है, जैसा कि हम लोग जानते हैं। 2011 की जनगणना के बाद से भारत में जनगणना नहीं हुई है, जिसका एक कारण निश्चित तौर पे कोविड 19 का पैंडेमिक, कोविड 19 की महामारी भी था। 2021 में जनगणना होनी थी, लेकिन उस समय पूरा देश कोविड से जूझ रहा था, तो जनगणना नहीं कराई गई। हालांकि उसके बाद भी काफी समय से जनगणना अभी नहीं हुई है, जिसको लेकर एक विवाद की स्थिति भी बनी हुई है। जनसांख्यिकीय आंकड़े जो होते हैं वो देश के नीति निर्माण में बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, और चूंकि जनगणना हमारे देश में काफी समय से नहीं हुई है, तो इसके कारण बहुत सारे ऐसे रिसर्च संस्थान हैं जो अपने जनसांख्यिकीय आंकड़े भारत को लेकर जारी करते रहते हैं, और, और ये आंकड़े जो हैं ये महत्वपूर्ण हो जाते हैं क्योंकि जनगणना के आधिकारिक आंकड़े हमारे पास हैं नहीं। तो ऐसा ही एक आंकड़ा जो है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की जो आर्थिक रिसर्च विभाग है, एसबीआई का एक आर्थिक रिसर्च विभाग है। भाई हर बैंक बहुत सारे विभागों में काम करता है, एसबीआई के लिए भी एक विभाग है जो आर्थिक रिसर्च करता है। उसने अपने जनगणना के आंकड़े या जनगणना पे आधारित जनसांख्यिकीय आंकड़े, जनगणना के आंकड़े नहीं कह सकते उनको, जनसांख्यिकीय आंकड़े भारत को लेकर जारी किए हैं, और उन आंकड़ों में कई सारी ऐसी बातें हैं जो हमको पता होनी चाहिए। तो एसबीआई के आंकड़े क्या हैं, ये इसमें कुछ खास बातें क्या हैं, ये मैं आपको अगले पांच मिनट में बता दूंगा। लेकिन उसके पहले आपको बता दूं कि भाई हमारा जो लॉन्ग टर्म बैच है, अगर आप 2026 या 27 की तैयारी कर रहे हैं तो आप एजे लाइव कोड लगा के उससे जुड़ सकते हैं मात्र तीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में। ये लॉन्ग टर्म बैच जो है ये शुरू हो रहा है 27 तारीख से शाम 6 बजे से, याद रखिएगा। तो भाई 26 27 के लिए भी, 26 वालों के लिए तो ज्यादा वक्त अब बचा नहीं है, तो आप अभी बैच से जुड़ जाइए। शुरुआत में आपको स्लो पेस पढ़ाया जाएगा, अब बेसिक्स पढ़ाए जाएंगे, और उसके बाद जो है आपको हार्डकोर UPSC की तैयारी कराई जाएगी, ताकि आप एक अच्छे से विश्वसनीय तरीके से तैयारी कर पाएं। और अगर आप 2025 की तैयारी कर रहे हैं भाई, अगर आप 2025 वाले एस्पिरेंट हैं, तो आपके पास समय बहुत कम बचा है, आप ऑलरेडी लेट हो गए हैं। तो हमारा आखिरी बैच जो आ रहा है प्रतिज्ञा प्लस 2025 के लिए, वो 27 तारीख से, तो माफ कीजिएगा 30 तारीख से शुरू हो रहा है ये वाला बैच। एजे लाइव कोड लगा के मात्र साढ़े इक्कीस हजार रुपए में आप जुड़ सकते हैं। अगर आप उस मोड में हैं कि यार तैयारी करी तो है लेकिन कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है, तो ये बैच एकदम आपके लिए है। तो भाई याद रखिए, ये आपके पास आखिरी मौका है इस बैच से जुड़ने का। इसके बाद StudyIQ का क्रैश कोर्स तो आएगा प्रीलिम्स के लिए, लेकिन प्रतिज्ञा प्लस नहीं आएगा 2025 के लिए। चलिए, तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की जो आर्थिक रिसर्च विभाग है, जो आपको मैंने बताया एसबीआई का जो आर्थिक रिसर्च विभाग है, उसने अपने आंकड़े जो हैं वो जारी किए हैं।
ठीक है, और उन्होंने क्या कहा है कि भारत की जनसंख्या वृद्धि की दर में तेजी से गिरावट हुई है। उन्होंने कहा कि जैसे 1971 में भारत में जनसंख्या वृद्धि की दर जो थी वो 2.20% होती थी, ये दर जो है ये 2024 में घटकर 1% तक आ गई है। और 1% जनसंख्या वृद्धि दर जो है वो काफी उल्लेखनीय है, काफी सराहनीय है। और ये जो है हमारी जनसंख्या अब स्थिरता की ओर जा रही है, हमारी जनसंख्या की दर जो है वो कम हो गई है। और इस अनुमान के आधार पर कि भाई 1971 में इतनी वृद्धि दर थी, अभी इतनी आ गई है, इन्होंने अनुमान लगाया है कि 2024 में देश की आबादी जो है वो 138 से 142 करोड़ के बीच में कुछ होगी। क्योंकि याद रखिए जनगणना नहीं है, ये एक स्टैटिस्टिकल मॉडल बना रहे हैं, सांख्यिकीय मॉडल बना के उसके आधार पर अनुमान लगा रहे हैं। तो इनका अनुमान यह है कि 138 से 142 करोड़ के बीच में भारत की जनसंख्या कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ होनी चाहिए। ठीक है, अब इसके अलावा भारत एक युवा देश है, यह बात तो हम जानते ही हैं, है ना, यह बात तो हमको पता ही है। हाँ जी, तो ये जो है एक भारत एक युवा देश है, हम बार बार ये बात करते हैं कि भारत जो है वो आप ऐसा मानिए कि हम कहते हैं डेमोग्राफिक डिविडेंड तो सुना होगा आपने, मेरे मुंह से ही कई बार सुना होगा कि एक जनसांख्यिकीय लाभांश हमारे पास है, हमारी आबादी बहुत युवा है। और इसके आधार पर यह कहते हैं कि हमारी जो मध्यिका आयु है, मध्यिका समझते हो मीडियन, मध्यिका और औसत में फर्क होता है। औसत होता है कि आप सबकी आयु को जोड़ दो और कुल आबादी पे डिवाइड कर दो, वो औसत होती है। मध्यिका मतलब आप अगर 100 लोग को लाइन से खड़ा कर दो बढ़ते क्रम में, तो बीच में इक्यावनवें व्यक्ति की जो आयु होगी वो आपकी मध्यिका आयु कहलाएगी। बात समझ रहे हो? तो बीच वाला व्यक्ति जो है भारत की, जिसके इधर भी जिससे कम आयु के भी बराबर लोग हों और ज्यादा आयु के भी बराबर लोग हों, तो 2021 में भारत की जो मीडियन आयु थी वो 24 वर्ष थी, जो कि 2023-24 में बढ़कर कितनी हो गई है, थोड़ी सी बढ़ी है क्योंकि भाई बच्चे कम पैदा हो रहे हैं, बच्चे ज्यादा होते हैं अगर तो आपकी मध्यिका आयु और कम होती है। तो ये हमारी अब जो है अभी भी 28 से 29 वर्ष के बीच में है, यानी कि हमारा जो मीडियन एक भारतीय है वो अभी भी 28-29 साल का है, 30 साल से कम का है। और 30 साल से कम का है यानी कि उसके पास अभी लगभग 30 वर्ष बाकी है काम करने के। यही हमारा डेमोग्राफिक डिविडेंड है। जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूं, चाइना जो है, चीन में जो मध्यिका आयु है वो 39.5 वर्ष के आसपास आ गई है। तो चीन का व्यक्ति जो है, एक मध्यिका व्यक्ति, मध्यम व्यक्ति, वो तकरीबन 40 साल का है। भारत में वो व्यक्ति तकरीबन साढ़े अट्ठाईस, उनतीस साल का है। तो हमारे पास यही हमारा डेमोग्राफिक डिविडेंड है, जिसको हम बार-बार कहते हैं कि भाई हमारे यहां लोगों के पास काम करने के लिए ज्यादा समय बाकी है, और इस कारण से क्या होगा, हमारे को अभूतपूर्व जनसांख्यिकीय लाभांश मिलेगा।
यानी कि हमारी जो वर्किंग पॉपुलेशन है वो हमारे को बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा रहेगी काफी लंबे समय तक। ये हमारे लिए एक लाभ की स्थिति होने वाली है, तो ये एक अच्छी बात है। ठीक है, ये बात क्लियर है। अगर आप जनसंख्या के वृद्धि के पैटर्न की बात करें तो जो अपेक्षित था वही है। उत्तर भारत और पूर्व भारत, उत्तर भारत और पूर्व भारत जो है वहां पर जनसंख्या जो है बहुत तेजी से बढ़ रही है। यहां पर जनसंख्या बहुत तेजी से बढ़ रही है। दक्षिण भारत में अगर आप देखेंगे तो जनसंख्या सबसे कम तीव्रता से बढ़ रही है। यहां पर जनसंख्या जो है उसकी वृद्धि दर सबसे कम है अगर आप दक्षिण भारत को देखेंगे। ठीक है, कामकाजी आबादी जो है भारत की, जो 15 से उनसठ वर्ष की मानी जाती है, उसमें दो हजार, माफ कीजिएगा, 1971 के बाद से लगातार बढ़ती जा रही है। और यह माना जा रहा है, देखिए जनसांख्यिकीय लाभांश का पॉइंट, कि 2031 में हमारी करीब करीब पैंसठ पॉइंट दो प्रतिशत आबादी जो है वो 15 से उनसठ वर्ष की आयु में होगी, जिसको हम कामकाजी आयु मानते हैं। तो पैंसठ परसेंट से ज्यादा हमारी आबादी ऐसी होगी जो काम कर रही होगी। ठीक है, अगर आप देखेंगे 2024 का आंकड़ा, तो 2024 के आंकड़े में जो बच्चे हैं आपके यहां, यानी कि 0 से 14 वर्ष के लोग जो हैं वो 24.3% हैं। और जो लोग आपके 60 से ऊपर वर्ष के हैं, 60 से ऊपर वर्ष के लोग जो हैं वो आपके कितने हो गए, 10.7% के आसपास हो गए। तो भाई आपके यहां वृद्ध लोग जो है वो इतने हैं, इसको आप याद रखिए। वृद्ध लोगों की संख्या आपके यहां 2031 में बढ़ने वाली है। 2031 में आपके यहां वृद्ध कितने हो जाएंगे, अभी 10.7% हैं, इससे बढ़कर वो 13.1% तक पहुंच जाएंगे। तो ये एक नई जिम्मेदारी हमारे ऊपर आएगी, हमारी अर्थव्यवस्था के ऊपर आएगी कि वृद्ध लोग जो हैं उनकी देखभाल का बोझ जो है भारत की अर्थव्यवस्था पे आएगा। ये बात सही है। 34 वर्ष से कम की आयु के लोग जो हैं उनमें महिलाओं की संख्या पुरुषों से ज्यादा होगी, यानी कि जो हमारे यहां महिलाओं का सेक्स रेशो कम था उसको हम नियंत्रण कर पाए हैं, ऐसा प्रतीत होता है। ठीक है, ये बात क्लियर है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तीव्र शहरीकरण भारत में हो रहा है, इसमें कोई डाउट नहीं है, ये तो हमको पता ही है। तीव्र शहरीकरण आपको भारत में होता हुआ नजर आ रहा है, ये एसबीआई की रिपोर्ट कहती है। ये कहते हैं कि 2011 में 31.1% जो सेंसस का आंकड़ा था, 31.1% भारतीय जो थे वो शहरी थे। 2024 में यह संख्या जो है 35 से 37% के बीच में पहुंच गई होगी। और इस संख्या में भी अगर आप बात करें, इस संख्या की भी अगर आप बात करें तो इसमें ऐसे लोग जो 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में रहते हैं, जो लोग ऐसे शहरों में रहते हैं जिनकी जनसंख्या 10 लाख से ज्यादा है, ऐसे लोगों का प्रतिशत जो है ये 2014 में कितना था 2014 में ऐसे लोगों का प्रतिशत जो 10 लाख से ज्यादा आबादी वाले शहरों में रहते हैं, यह प्रतिशत 14.3 प्रतिशत था। यह प्रतिशत जो है यह बढ़कर 2023 में 16.6 प्रतिशत पे आ गया है। ठीक है भाई, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट आंकड़े हैं जो एसबीआई की रिपोर्ट में आपको देखने को मिलते हैं। तो याद रखिए, ये आंकड़े मैं आपको फिर से बता दूं कि क्योंकि ये कोई आधिकारिक जनगणना नहीं है, आधिकारिक सेंसस नहीं है, इसलिए ये आंकड़े जो हैं ये आप कह सकते हो कि ये उतने विश्वसनीय नहीं है। ये एक सांख्यिकीय मॉडल पे आधारित है कि भाई आप एक मैथमेटिकल तरीके से कंप्यूटर पे आप आप डेटा क्रंच करते हो और ये आंकड़े प्राप्त करते हो। बाकी लेकिन तब भी ये हमको एक ठीक ठाक अंदाजा देते हैं कि भारत की जो जनसंख्या है वो कैसे कहां पर रुकी हुई है, कहां पर बढ़ रही है, कहां पर घट रही है, एक हमको ठीक ठाक अंदाजा देती है। बाकी विस्तृत आंकड़ों के लिए हमको अभी भी जनगणना का इंतजार रहेगा। ठीक है, चलिए जाते जाते आपको जल्दी से बता दूं, 2025 के लिए भाई लास्ट बैच आ रहा है 30 तारीख से। एजे लाइव कोड लगा के जुड़ जाइए, इक्कीस चार सौ निन्यानवे का मिल जाएगा। 2025 के लिए इसके बाद आपको प्रतिज्ञा प्लस ज्वाइन करने का मौका नहीं मिलेगा, यह बात याद रखिए। और अगर आप 2026 और 27 की परीक्षा देने की सोच रहे हैं तो हमारा लॉन्ग टर्म बैच जो है उससे जुड़ जाइए, जो 27 तारीख से शुरू हो रहा है शाम 6 बजे से। एजे लाइव कोड लगाना है, तीस नौ सौ निन्यानवे का मिल जाएगा। यह भी आप तुरंत जुड़ जाइए। जो बैच आपको सूटेबल लगे आपके अटेम्प्ट के ईयर के हिसाब से, उस बैच से जुड़ के अपनी तैयारी को सही आकार प्रदान कीजिए। इस चर्चा से जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।